नमस्कार, मैं हूं दिबांजलि मोइत्रा। कोविड उन्नीस से बचाव के लिए देश में पच्चीस मार्च से लॉकडाउन लगा हुआ है। तीन मई से शुरू हुआ लॉकडाउन का ये तीसरा फेज सत्रह मई को खत्म होगा। लेकिन सत्रह मई के बाद क्या? क्या सत्रह मई के बाद लॉकडाउन को आगे बढ़ाया जाएगा या फिर देश में लॉकडाउन खत्म कर दिया जाएगा? इन सारे मुद्दों को लेकर आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के सभी राज्यों के मुख्यमंत्री के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से बैठक करेंगे। कोविड उन्नीस संकट को लेकर पीएम और सीएम के बीच ये पांचवी बैठक होगी। पीएम मोदी की ये बैठक पहले हुई बैठकों से अलग होगी, क्योंकि ये बैठक दो फेज में होगी, जिसमें सभी मुख्यमंत्रियों को बोलने का मौका मिलेगा। इससे पहले जो meeting हुई उनमें सिर्फ दस से ग्यारह मुख्यमंत्रियों को अपनी बात रखने का मौका मिला था। आज होने वाली बैठक इसलिए भी खास है क्योंकि इस बैठक में सत्रह मई के बाद की रणनीति पर चर्चा की जाएगी। क्या देश में चौथे दौर का लॉकडाउन लगेगा या फिर लॉकडाउन को हटाने या और रियायत देने पर चर्चा होगी। Lockdown तीन पॉइंट ओ में रेड, ऑरेंज, ग्रीन जोन बनाकर ढील दी गई है। आगे की रणनीति भी क्या ऐसी ही होगी? इन सभी मुद्दों पर चर्चा होगी। ये बैठक पहले हुई बैठकों से काफी अलग होगी। ये बैठक करीब छह घंटे तक चलेगी। पहले दौर की बैठक दोपहर तीन बजे से शुरू होगी, जो शाम साढ़े पांच बजे तक चलेगी। इसके बाद तीस मिनट का ब्रेक लिया जाएगा। छह बजे दोबारा से चर्चा शुरू होगी और निष्कर्ष निकलने तक ये meeting चलती रहेगी। फिलहाल इस meeting के लिए छह घंटे का वक्त निर्धारित किया गया है। पीएम मोदी की बैठक में मुख्यमंत्री के साथ साथ गृह मंत्री अमित शाह, स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन, मुख्य सचिव, गृह सचिव, स्वास्थ्य सचिव और राज्यों के डी जी पी भी शामिल होंगे। गौरतलब है कि इससे पहले कांग्रेस ने केंद्र सरकार से सवाल किया था कि आखिर सत्रह मई के बाद क्या होगा। कांग्रेस ने मांग की थी कि प्रधानमंत्री को देश के सामने सत्रह मई के बाद का प्लान रखना चाहिए। क्या लॉकडाउन लागू रहेगा या फिर देश को खोलने पर विचार किया जाएगा। अब सत्रह मई के बाद क्या होगा ये तो आज होने वाली meeting के बाद ही पता चल सकेगा।